स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
लो जी, पंजाब दी हो गई है बल्ले बल्ले और राजस्थान शायद थल्ले थल्ले। इस वक्त जहां पर ipl खड़ा है, rajasthan royals और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का तो कोई चांस नहीं है आखिरी चार में जाने का। कह सकते हैं कि भाई यहां से सारे मैच जीत जाएं तो भी जा सकते हैं, लेकिन जैसे ये दोनों टीमें खेल रही हैं आप भी जानते हैं कि सारे मैच तो जीते ही नहीं जा सकते। अब टीमें रह गई हैं छह और छह में से दो टीमें बाहर होनी है, लेकिन kings xi punjab को फिर से ताकत मिल गई है, फिर से जान आ गई है उसमें। और इस जान के पीछे सबसे बड़ा रोल जो इस मैच में था वो था कप्तान Ravichandran Ashwin का। अश्विन एवरीवेयर, मतलब आंख उठाओ टीवी देखो अश्विन, इधर आंख करो तो भी अश्विन। और अश्विन ने ना सिर्फ वो दो विकेटें ली जिसे शायद हम crunchy spell of the day कह सकते हैं, पहले संजू सैमसन की, फिर राहुल त्रिपाठी की, और वहीं से rajasthan royals का जो रन चेस था वो गिर गया। लेकिन शायद मेरे हिसाब से अगर हार और जीत का जो फासला बारह रनों का देखें तो वो Ravichandran Ashwin के आखिरी दो गेंदों पर दो छक्के, crunchy shot of the day अगर आप देखें इस मैच का, मेरे हिसाब से Ravichandran Ashwin है। हालांकि इसमें क्रिस गेल ने बड़ा अच्छा छक्का लगाया, केएल राहुल, स्टुअर्ट बिन्नी, कई बल्लेबाजों ने लंबी लंबी हिटें मारी, लेकिन Ravichandran Ashwin के वो आखिरी दो गेंदों के दो छक्के शायद वही आज के crunchy shot of the day थे। सवाल यह है कि Ravichandran Ashwin क्यों इस ipl में इतना शानदार खेल दिखा रहे हैं। पिछला ipl उनका बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था, कप्तान के तौर पर वो जीत रहे थे फिर हारते ही गए, लेकिन इस ipl में देखें उन्होंने टीम को मैनेज बेहतर किया है। शायद Ravichandran Ashwin के कंधों से वो उम्मीदों का पहाड़ भी उतर चुका है। इस बार वो जानते हैं कि मैं किसी को प्रूव नहीं करने जा रहा हूं, मैं अब वनडे क्रिकेट खेल नहीं सकता, मैं वर्ल्ड कप की टीम से बाहर हूं। और शायद वो बर्डन ऑफ एक्सपेक्टेशंस उनके कंधों से जब से उतरा है वो अपने खेल को ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। अब पता नहीं वो मोहाली के ग्राउंड में होते हैं, पंजाब के क्राउड के बीच होते हैं, और कभी-कभी उनको हंसते मुस्कुराते और नाचते देखते लगता है कि यार ये पंजाबी तो नहीं है, और उनकी सोच और उनका अग्रेशन उनको एक सफल कप्तान के तौर पर इस ipl में बनाता है। और जैसे मैंने कहा, Ravichandran Ashwin ने अगर वो दो छक्के ना लगाए होते तो शायद पंजाब एक सौ बयासी तक नहीं पहुंचता, एक सौ चौहत्तर, एक सौ पचहत्तर, एक सौ इकहत्तर पर रह जाता। वो टोटल सामने वाली टीम जब देखती है ना, उसे लगता है कि हम कर सकते हैं। जैसे आप एक सौ अस्सी के ऊपर जाते हैं, एक सौ अस्सी, पिचासी, नब्बे, दो सौ, तो सामने वाली टीम के ड्रेसिंग रूम में खलबली मच जाती है, क्योंकि आप आस्किंग रेट नौ से शुरू करते हैं। जब आप नौ होते हैं और नौ नहीं बनता है तो फिर वो दस बन जाता है, ग्यारह। और शायद एक वक्त ऐसा भी था जहां पर एक सौ सत्ताईस रनों पर दो विकेटें गिरी हुई थी और पच्चीस गेंदें पड़ी थी, वहां से भी rajasthan royals को यह मैच जीतना चाहिए था। राहुल त्रिपाठी सेट थे, अजिंक्य रहाणे जिनको नंबर चार नहीं आना चाहिए था वो आए और शुरू उन्होंने भी तेज ही किया, लेकिन फिर वही Ravichandran Ashwin के हाथ में गेंद, उन्होंने आकर राहुल त्रिपाठी को आउट किया, उसके बाद कोलैप्स हो गया। तो Ashwin की कप्तानी, अश्विन का allround performance, crunchy shot of the day Washington Apple आज Ravichandran Ashwin के नाम, एक नहीं बल्कि मैं ये दो सेब खाऊंगा। और अगर आप भी वॉशिंगटन एप्पल लेने जा रहे हैं तो देख लीजिए कि एक नहीं, आज आपको भी दो दो खाने होंगे। लेकिन अब पंजाब के लिए क्या? पंजाब के लिए आखिरी चार की लड़ाई आसान नहीं है। इस टीम के लिए आखिरी चार की लड़ाई और मुश्किल होती जाएगी क्योंकि क्रिस गेल साफ तौर पर पूरी तरह फिट नहीं है। केएल राहुल ने आज बैटिंग की, उन्होंने रन बनाए, लेकिन उस पेस पर रन नहीं बनाए जिस पेस की टीम को जरूरत है। डेविड मिलर ने आके एक तेज पारी खेल दी और शायद पंजाब की टीम अब आहिस्ता आहिस्ता लगने लगी है complete team, in the sense कि Ravichandran Ashwin को अब वो 11 भी मिल गए हैं। सरफराज जैसे आज बाहर थे, शायद सरफराज और मनदीप में से अभी भी एक एक प्लेयर बाहर बैठेगा, लेकिन पंजाब को देख के ये तो लगता है कि इनको अपने खेल का स्तर थोड़ा ऊपर लेके जाना होगा अगर आखिरी चार में जाना है। और अगर पंजाब आखिरी चार में जाती है तो फिर आप देखेंगे एंड में हम ये कह रहे होंगे कि Ravichandran Ashwin के लिए ipl एक गेंदबाज ही नहीं, एक ऑलराउंडर और एक कप्तान के तौर पर थ्री डी थ्री डायमेंशनल प्लेयर के तौर पर याद रखा जाएगा। खैर, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजाइए और आप क्वेश्चन आंसर सेशन में आज हमारे साथ हिस्सा ले सकते हैं। आपको करना यह है कि मेरे ट्विटर और इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाकर आपको सवाल भेजने हैं। वर्ल्ड कप की बहस अभी भी चल रही है। अब आप और हम आज चुनेंगे एज ऑफ नाउ कौन सी चार टीमें इस ipl के सेमीफाइनल में जा सकती हैं, आखिरी चार में जा सकती हैं। तो आप मेरे ट्विटर विक्रांत गुप्ता 73 या मेरे इंस्टाग्राम विक्रांत डॉट गुप्ता 73 पर जाकर आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग के साथ अपनी चार टीमें भेजिए और आज दोपहर को हम मिलेंगे, बहस करेंगे, आपसे सवाल और जवाब का सिलसिला होगा और देखेंगे कौन सी ऐसी टीम है जो क्राउड की यानी कि सारे फैंस की सबसे फेवरेट टीम है। मिलते हैं आपको आज दोपहर।